आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। विचार करें, अगर आप एक डायनासोर के जड़बे में फंस जाएं तो? यह विचार ही डरावना है ना? आइए आज हम ऐसे कुछ जानवरों के जड़बे की ताकत के बारे में जानें। नंबर दस। इस सूची में नंबर दस पे है शेर। शेर यानी कि Lion. उसके जड़बे की ताकत इकतालीस किलो पर चौरस centimeter. शेर को तकरीबन 35 किलो से ज्यादा मांस चाहिए और वह इसे प्राप्त करने के लिए 250 किलो से अधिक वजन वाले प्राणी का शिकार करता है। उसके जड़बे की ताकत 41 ट्रैक्टरों के बराबर है। नंबर नौ। इस सूची में नंबर नौ पर है बाघ। इस सूची में नंबर नौ पर स्थान पाने वाला बाघ या टाइगर एक अद्भुत जीव है। इसके जड़बे की ताकत चौहत्तर किलो प्रति चौरस centimeter है। बाघ हमेशा पीछे से हमला करता है। वो शिकार की गर्दन पकड़ के उसमें अपने दांतों को घुसाकर झटके मारता है, जिससे शिकार की श्वास नली समेत गर्दन टूट जाएगी। एक अद्वितीय घटना में एक बार एक बाघ ने 540 किलोग्राम का भैंसा गर्दन से पकड़कर उबड़खबड़ रास्ते से आधे पौने किलोमीटर तक खींचकर जंगल तक ले गया था। जंगल तक पहुंचने तक उसने भैंस को एक भी बार जमीन पर नहीं रखा था। यह विशेष तरीके से बाघ की महत्वपूर्ण व अद्वितीय क्षमताओं को प्रकट करता है। एक और घटना में एक बाघ ने दो मीटर सात फीट ऊंची दीवार को कूदकर एक आदमी को जड़बे में पकड़ा और सात फीट ऊंची दीवार को कूदकर उस आदमी को लेकर वापस चला गया। नंबर आठ। इस सूची में नंबर आठ पे है लकड़बग्घा। लकड़बग्घा यानी के हाइना। उसके जड़बे की ताकत सतहत्तर दशमलव तीन किलो पर चौरस centimeter. लकड़बग्घा यानी कि कुदरत का सफाई वाला। शेर और बाघ जैसे जानवर खाने के बाद जो कुछ बचा कुचा छोड़ देते हैं, उसको पूरा करने की जिम्मेवारी लोमड़ी और गीध की है, और उसमें भी जो बचता है उसको साफ करने का जिम्मा भगवान ने लकड़बग्घे को सौंपा है, क्योंकि वो हड्डी के भी छोटे छोटे टुकड़े करके खा लेता है। लक्कड़बग्घे का पेट सिर्फ हड्डी ही नहीं बल्कि जानवरों की मोटी खाल और सींग भी पचा सकती है। नंबर सात। इस सूची में नंबर सात पे है कोडियक रींछ। कोडियक रींछ यानी कोडियक बेर और उसके जड़बे की ताकत बयासी किलो पर चौरस centimeter. अमेरिका के उत्तरी राज्य अलास्का के कोडियक टापू पर ही मिलने वाला तकरीबन 600 किलो का ये बेर जब अपने दोनों पैरों पे खड़ा होता है तो उसकी ऊंचाई लगभग 2.8 मीटर या फिर 9 फीट तक पहुंचती है। नंबर छह।
इस सूची में नंबर छह पे है बुल शार्क। बुल शार्क के जड़बे की ताकत 88 किलो पर चौरस centimeter. पूरी दुनिया में तकरीबन 350 तरह की शार्क पाई जाती है और इसमें सबसे खतरनाक और हिंसक शार्क है the great white shark. इसलिए आप सोच रहे होंगे कि इतनी ताकतवर मछली है तो इतने बड़े जड़बे से 88 किलो की ताकत हर एक चौरस मीटर पर वो ही लगा सकती है। पर उसके दांत उतने नुकीले होते हैं कि सब चीज कट जाती है, इसलिए ज्यादा जोर लगाने की जरूरत ही नहीं रहती। पर बुल शार्क के दांत उतने तेज नहीं होते, इसलिए समुद्री कछुए, डॉल्फिन मध्यम कद की शार्क को अपने मजबूत जड़बे के जोर से काट के खा लेती है। नंबर पाँच। इस सूची में नंबर पाँच पे है अफ्रीकन गोरिल्ला। अफ्रीकन गोरिल्ला के जड़बे की ताकत बानवे किलो पर चौरस centimeter. अफ्रीका के पहाड़ों में बसने वाले गोरिल्ला का प्रिय खुराक बांस है। बांस वैसे तो एक घास ही है, पर उसकी मजबूती का जवाब नहीं, इसलिए उसके बानवे किलो पर एक चौरस centimeter की जड़बे की ताकत से ही बांस चबाना आसान बन सकता है और ये सिर्फ अफ्रीकन गोरिल्ला ही कर सकता है। नंबर चार। इस सूची में नंबर चार पे है हिपोपोटेमस। हिपोपोटेमस के जड़बे की ताकत 128 किलो पर चौरस centimeter. घंटों तालाब में शांत पड़े रहने वाले हिपोपोटेमस देख के तो यही लगता है कि उससे शांत स्वभाव का प्राणी दुनिया में और कोई नहीं है। हिपोपोटेमस का हाइड्रोलिक प्रेस जैसी ताकत वाला जड़बा जो कि 150 डिग्री तक खुलता है, जबकि आम इंसान का जड़बा 45 डिग्री तक ही खुलता है। अफ्रीका के जंगलों में बसने वाले मगरमच्छ कभी-कभी हिप्पो को शिकार करने की भूल कर बैठते हैं, पर हिप्पो की ताकत इतनी होती है कि मगरमच्छों की अंदरूनी अंगों को हिप्पो अपने जड़बों के बीच में मसल सकता है। नंबर तीन। इस सूची में नंबर तीन पे है जगुआर पैंथर। जगुआर पैंथर के जड़बे की ताकत 140 किलो पर चौरस centimeter. बिल्ली कुल के जानवर में सबसे ताकतवर जड़बा दक्षिणी अमेरिका वर्षावनों में बसे जगुआर पैंथर का होता है। शेर और बाघ अपने शिकार को गर्दन से पकड़ते हैं, पर पैंथर जानवर की खोपड़ी पर हमला करता है। बंदर और हिरन जैसे जानवर का शिकार करने के लिए उसके सिर में अपने जड़बे का 140 किलो पर चौरस centimeter जितना दबाव लगाकर खोपड़ी को मसल कर चुरा बना देता है। कछुए की ढाल तोड़ना लगभग हर जानवर के लिए नामुमकिन है, पर जगुआर पैंथर का जड़बा उसको भी चकनाचूर कर सकता है। ऐसे आपको उसके जड़बे की ताकत का पता चलता है। नंबर दो। इस सूची में नंबर दो पे है खारे पानी का मगरमच्छ। खारे पानी का मगरमच्छ के जड़बे की ताकत 260 किलो पर चौरस centimeter. दुनिया में मगरमच्छों की तकरीबन 16 प्रकार की किस्में पाई जाती है, जिसमें से तीन मुख्य है क्रोकोडाइल, एलिगेटर और घड़ियाल। मगरमच्छों की किस्मों में सबसे लंबे होते हैं खारे पानी के मगरमच्छ, जो कि सात मीटर यानी कि तेईस फीट तक लंबे होते हैं और वो भारत, श्रीलंका, फिलीपाइंस के तटों में बसते हैं।
एक टन के वयस्क मगरमच्छ 260 किलो का दबाव बना सकता है। नंबर एक। इस सूची में नंबर एक पे है नाइल नदी का मगरमच्छ। नाइल नदी के मगरमच्छ के जड़बे की ताकत चार सौ बानवे किलो पर चौरस सेंटीमीटर। कद में खारे पानी के मगरमच्छ के बराबर ही होने के बावजूद नाइल नदी के मगरमच्छ के जड़बों का मुकाबला दुनिया में और कोई नहीं कर सकता। हर चौरस मीटर में चार सौ बानवे किलो का दबाव बनाने वाले मगर सबसे पहले तो शिकार को जड़बे से पकड़ता है और फिर उसको बार बार पलटता है। नाइल नदी में से गुजरने वाले वाइल्ड बिस्ट और जिब्रा के झुंड में से वो आसानी से शिकार बना लेता है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि 1960 की शुरुआत में नाइल नदी का एक मगर नरभक्षी बन गया था। आखिरकार उन्नीस सौ उनहत्तर में जब उसे मारा गया, तब उस चार दशमलव छह चार मीटर यानी सवा पंद्रह फीट लंबे उस मगर का नरबली का अंक था चार सौ।